जय मसीह की दोस्तों, आज के स्वर्गीय मन्ना का भाग हमने लिया है भजन संहिता की पुस्तक, उसका 119वां अध्याय और 25वां वचन। वचन कहता है, मैं धूल में पड़ा हूं, अपने वचन के अनुसार तो मुझे फिर से जिला। धन्यवाद इस वचन के लिए परमेश्वर। यीशु मसीह का क्रूस हमें क्या बताता है? यीशु मसीह का क्रूस हमें बताता है उस पाप के बारे में। वो पाप कितना भयंकर है, क्योंकि परमेश्वर पाप को बर्दाश्त नहीं कर सकता है। उस पाप को हमसे खत्म करने के लिए, उस पाप को हमारे अंदर से मिटाने के लिए यीशु मसीह ने अपने क्रूस को, यीशु मसीह ने क्रूस पर अपना बलिदान दिया, लहू बहाया, कोड़े खाए ताकि हम शुद्ध हो जाएं। परमेश्वर की इच्छा सिद्ध हुई, परमेश्वर की योजना सिद्ध हुई। इसलिए वो कहता है, मैं धूल में पड़ा हूं। यीशु मसीह का क्रूस हमें एहसास दिलाता है कि हमें पाप को अपने अंदर से निकालना है। पाप क्या है, वो एहसास बहुत ज़रूरी है कि हम जाने कि हम पापी हैं, हम जाने कि हमने गलत काम किए, हम जाने कि हम परमेश्वर से क्यों दूर हैं, कौन सी ऐसी चीज़ है जो हमें परमेश्वर से दूर करती है। इसलिए रोमियो की पत्री सात का उन्नीस कहता है, क्योंकि जिस भलाई की मैं इच्छा करता हूं वो तो नहीं कर पाता हूं, लेकिन जो बुराई की इच्छा मैं नहीं करता हूं वही करता हूं। इसका मतलब मेरा करने वाला कौन हुआ? मेरे करने वाला मेरे जो अंदर है वो पाप है। दोस्तों, उसी पाप के बीज को निकालने के लिए यीशु मसीह ने क्रूस पर अपनी जान दी। इसीलिए परमेश्वर ने अपनी इच्छा को, अपनी योजनाओं को इस संसार में लेकर आया और हमारे जीवन में पूरी की। इसीलिए भजन संहिता, भजन संहिता चालीस का दो, उसमें बड़े ही अच्छे तरीके से उसने मुझे बताया है कि हमें उसने कहां से निकाला है। चालीस का दो कहता है कि उसने मुझे विनाश के गड्ढे में से, दलदल के कीचड़ में से निकाला है और उसने मेरे पैरों को चट्टान पर करके मेरे कदमों को दृढ़ कर दिया है। धन्यवाद पिता परमेश्वर। उसने विनाश के गड्ढे में से निकाला। हम कहां थे? विनाश में थे। हम कहां थे? दलदल में थे। हम फंसे हुए थे। हम दिन पर दिन, रोज बर रोज, हर पल धंसते जा रहे थे पाप के गड्ढे में। लेकिन परमेश्वर की दया, परमेश्वर की करुणा, परमेश्वर का आशीष हमें उठा के लेकर आया। उसने अपने हाथों से हमें उठाया। इसलिए अपने हाथों से उसने उठाकर हमें चट्टान पर खड़ा कर दिया और हमारे कदमों को दृढ़ कर दिया, ताकि हम अब हमारे कदम वहां से डगमगा नहीं सकते, अब हमारे कदम वहां से हिल नहीं सकते, अब हमें कोई भी वहां से हिला नहीं सकता, क्योंकि परमेश्वर ने उस चट्टान पर दृढ़ कर दिया है। और वो चट्टान है यीशु मसीह, वो चट्टान है यीशु मसीह। वो चट्टान यीशु मसीह के रूप में हमारे जीवन में है, हमारे अंदर है, हमारे अंदर है। इसलिए, इसलिए परमेश्वर का धन्यवाद, इसलिए परमेश्वर का धन्यवाद। इसलिए वचन कहता है, मैं धूल में पड़ा हूं तो अपने वचन के अनुसार मुझे फिर से जिला, फिर से जिला, जिंदगी दे, एक नई जिंदगी, एक नई आत्मा दे तूने, तू, तू दे परमेश्वर, ताकि मैं तेरे ही उपस्थिति को महसूस करूं, मैं तेरे ही, तेरी पुण्यता को महसूस करूं, तेरी पवित्रता को महसूस करूं और उस विचार को अपने अंदर हमेशा रखूं जो जीवित है, जो धन्य है। वो विचार पवित्र है, वो वचन पवित्र है जो यीशु मसीह है।
आइए दोस्तों, हम प्रार्थना करते हैं। अपने सुनने वालों के लिए हम प्रार्थना करते हैं। पिता परमेश्वर, हमारे भाई बहन जो सुन रहा है परमेश्वर, वो पाप के बारे में जाने, उस भयंकर चीज के बारे में जाने जिस चीज से वो बच चुका है, ताकि दोबारा वो पाप ना करे, ताकि दोबारा वो बीज उसके अंदर ना आए, ताकि वो पाप से डरे, वो परमेश्वर से डरे और परमेश्वर के भय में अपने जीवन को बिताए। हम धन्यवाद देते हैं पिता परमेश्वर, तू महान है, तेरा महान आशीष हमारे साथ है। इसके लिए आज की सुबह अद्भुत है, ये वचन अद्भुत है परमेश्वर। ये तेरे वचन हमें बताते हैं कि हमें किस तरीके से जीना है। ये वचन हमें बताते हैं कि हमें नतमस्तक करना है तेरी उस क्रूस पर, तेरे उस क्रूस को परमेश्वर हमें धन्य कहना है जिसकी वजह से आज हम पाप को जान सके और जिस क्रूस ने हमारे सारे पापों को अपने ऊपर ले लिया है। यीशु मसीह के पवित्र सामर्थी नाम से ये छोटी सी प्रार्थना मैं करता हूँ। धन्यवाद।